हेलो एवरीवन, हमारा आज का चैप्टर है chapter number five, obey your elders, यानी बड़ों की बात मानना, उनकी आज्ञा का पालन करना। Obedience means listening to elders and doing things what they ask you to do. Obedience यानी आज्ञाकारिता का मतलब होता है लिसनिंग टू elders, बड़ों की बात सुनना और वो जैसा कहें वैसा ही काम करना। These elders can be anyone. अब ये जो हम कह रहे हैं कि एल्डर्स यानी बड़ों की बात मानना, तो ये बड़े कोई भी हो सकते हैं। They could be your parents, grandparents, teachers etcetera. बड़ों में आपके मम्मी पापा, आपके दादा दादी, नाना नानी, जो भी ग्रैंड पेरेंट्स कहलाते हैं, और आपके टीचर्स या और भी बहुत लोग हो सकते हैं। Your parents and teachers love you. आपके माता पिता और आपके शिक्षक, जितने भी टीचर्स हैं, सभी आपसे बहुत प्यार करते हैं। They want you to be happy. वो चाहते हैं कि आप खुश रहें। So it is good to obey them. इसलिए ये बहुत ही अच्छी बात है कि आप उनकी बातों का पालन करें। If you listen to them they will be happy. अगर आप उनकी बात मानेंगे तो वो भी खुश हो जाएंगे। Here is a short story based on obedience. Read it carefully. तो हमारे सामने एक छोटी सी कहानी है जो ओबीडियंस यानी बात मानने से रिलेटेड है। देखते हैं। The hidden treasure. Story का नाम है the hidden treasure यानी छुपा हुआ खजाना। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि एक बूढ़ा सा आदमी है और उसके सामने चार लड़के हैं। ये जो लोग हैं ना, ये इस बूढ़े व्यक्ति के बेटे हैं। तो चलिए देखते हैं इस स्टोरी में क्या होता है। Once there was a farmer. एक किसान था। The farmer was very hard working. वो किसान बहुत ही मेहनती था। The farmer had four sturdy sons but they were lazy. उस किसान के चार हट्टे खट्टे बेटे थे, स्टर्डी यानी अच्छे, healthy, but they were lazy, लेकिन वो सारे के सारे लेजी, आलसी थे। They spent the whole day wandering in the village. वो पूरा दिन बस घूमते फिरते बिता देते थे। The farmer was worried about his son. किसान अपने बेटों को लेकर काफ़ी चिंतित रहता था।
One day he made a plan. एक दिन उसने एक तरकीब निकाली। He pretended to be ill. उसने बीमार होने का नाटक किया। He called his sons and said, My dear sons, I will not live for long. उसने अपने बेटों को बुलाया और कहा कि मेरे प्यारे बच्चों, मैं अब ज़्यादा दिन तक ज़िंदा नहीं रहूँगा। So I want to share a secret with you. इसलिए मैं तुम लोगों के साथ एक सीक्रेट बात बताना चाहता हूँ। There is a treasure hidden in my field. मेरे फील्ड यानी खेत में एक ट्रेजर है, छिपा हुआ है, एक खजाना छिपा रखा है। Dig the field and take it out. उस खेत को, फील्ड को डिग करो यानी खोदो और वहाँ से खजाना निकाल लाओ। Share it equally among yourselves. और फिर उसे आपस में बराबर में बांट लेना। Next morning all the four brothers went to the field and started digging eagerly. अगले सुबह उसके चारों भाई जो हैं, चारों बेटे, वो लोग खेत में गए और उन्होंने डिगिंग शुरू कर दी ईगरली यानी बहुत ही उत्सुकता के साथ। They dug every inch in corner of the field. उन्होंने खेत के हर एक इंच, हर एक कोने कोने तक खोद दिए। But could not find any treasure anywhere. लेकिन वहाँ उन्हें कोई भी खजाना नहीं मिला। They went to their father and said, Father, we have dug the whole field but found nothing. फिर वो अपने पिता के पास जाकर बोले, फादर, हमने तो पूरा का पूरा खेत ही खोद दिया, लेकिन वहाँ से कुछ भी नहीं मिला। Sons, when you have dug the whole field so well, why don't you sow some corn? Said the farmer. किसान ने कहा, बेटो, जबकि तुमने पूरे खेत को खोद ही दिया है तो क्यों ना उसमें कुछ कॉर्न यानी मकई के दानों को रोप दो। So they sowed corn in the field. तो उन्होंने भी वही किया, कुछ कॉर्न के दानों को वहाँ पे सो कर दिया। Luckily, it rained very well that year and there was a very good crop. और भाग्य से उस साल बहुत ही अच्छा अच्छी बारिश हुई और फिर वहाँ अच्छे क्रॉप्स भी आए।
The young man showed the field to their father. ये जो यंग मैन यानी ये जो लड़के थे, उन्होंने अपने फादर को वो खेत दिखाया। The farmer said happily in pride और फिर किसान ने बहुत ही खुशी खुशी गर्व के साथ कुछ कहा। क्या कहा? This is the hidden treasure that I was talking about. यही तो वो छिपा हुआ खजाना है जिसके बारे में मैं तुम लोगों को बता रहा था। Share it among yourself. इसे आपस में बराबर बांट लो। If you work hard you will get many more of it. अगर तुम सब मिलजुल कर काम करो तो सिर्फ इतना ही नहीं, तुम्हें इनसे ज़्यादा मिलेगा। Then onwards the sons began to work hard in the field. और उसके बाद सभी बच्चे आपस में मिलजुल कर उस खेत में काम करने लगे। Soon they became rich and lived happily ever after. जल्द ही वो सब रिच यानी अमीर बन गए और खुशी खुशी रहने लगे। Though the farmer's son were lazy, but they were obedient. किसान के बेटे भले ही आलसी थे, लेकिन वो ओबीडियंट यानी आज्ञाकारी थे। वो अपने पिता की बात मानते थे। Their obedience brought happiness for them. उनके इन्हीं ओबीडियंस ने, उनके बात मानने की इस नेचर ने उन्हें हैप्पीनेस यानी खुशियाँ दी। तो अब इस स्टोरी से हमें क्या मॉरल मिलता है? So moral of the story is sweet are the fruits of obedience. यानी बड़ों की बात मानने से हमें मीठे फल यानी अच्छे परिणाम मिलते हैं। इसलिए हमें अपने से बड़ों की बात ज़रूर माननी चाहिए।